हमारा पिछला वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग था, एंटीबॉडी की संरचना एवं कार्य, तथा एक और वीडियो और भी इंटरेस्टिंग था, Types of Antibody. तो दोस्तों, हम लोग पढ़ रहे हैं क्लास 12th biology और आज का हमारा टॉपिक है एंटीजन और एंटीबॉडी में अंतर। आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Biology Extra में। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं एंटीजन और एंटीबॉडी में अंतर। एंटीजन और एंटीबॉडी में अंतर पढ़ने से पहले एंटीजन और एंटीबॉडी को एक बार पुनः थोड़ा शॉर्ट में समझ लें कि क्या इसके प्रमुख लक्षण होते हैं। उसके बाद हम देखते हैं एंटीजन और एंटीबॉडी में अंतर। मनुष्य के चारों ओर बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं, चाहे वो वायरस के रूप में हो, बैक्टीरिया हो, फंजाई हो या अन्य प्रकार के माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो सकते हैं। साथ ही उसके चारों ओर बहुत सारे केमिकल्स भी पाए जाते हैं जो पॉल्यूटेंट के रूप में होते हैं। इवन मनुष्य के चारों ओर विभिन्न प्रकार की डस्ट भी पाई जाती है, साथ ही बायोलॉजिकल पार्टिकल्स भी पाए जाते हैं। जब ये मनुष्य के शरीर के अंदर प्रवेश करते हैं तो मनुष्य के शरीर पर हानिकारक प्रभाव डालते हैं और इन हानिकारक प्रभावों से बचने के लिए हमारे शरीर में पाए जाने वाली लिम्फोसाइट कोशिकाएं एक विशिष्ट प्रकार की प्रोटीन का फॉर्मेशन करती है। इस विशिष्ट प्रकार की प्रोटीन को हम एंटीबॉडी कहते हैं। अर्थात एंटीबॉडी को उत्पन्न करने वाला पदार्थ ही क्या कहलाता है? एंटीजन कहलाता है। हम इसको परिभाषित कर सकते हैं कि ऐसा कोई भी पदार्थ जो इम्यून सिस्टम को एंटीबॉडीज के उत्पादन हेतु प्रेरित करता है एंटीजन कहलाता है, चाहे वह वायरस हो, बैक्टीरिया हो, फंजाई हो या कोई और चीज हो। चलिए अब हम बात करते हैं एंटीजन के प्रॉपर्टीज़ की कि क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ होती है। सबसे पहले एक बात ध्यान में रखिए कि एंटीजन शरीर से बाहर का पदार्थ होता है, अर्थात विजातीयता का गुण उसमें पाया जाता है, फॉरेननेस का गुण पाया जाता है। ज-, कोई पदार्थ जितना ज़्यादा शरीर से बाहर का होगा वो उतना ही ज़्यादा एज अ एंटीजन के रूप में कार्य करता है। इसे एग्जाम्पल के रूप में हम समझ सकते हैं कि जैसे बोवाइन सीरम एल्ब्यूमिन होता है, उसको अगर हम गाय के शरीर में इंजेक्ट करें तो वह एंटीबॉडीज़ के निर्माण को प्रेरित नहीं करता है। क्यों? क्योंकि वह गाय के शरीर से ही प्राप्त होता है। लेकिन अगर इसे खरगोश के शरीर के अंदर प्रवेश कराए तो यह एंटीबॉडीज़ का उत्पादन करता है। अर्थात कहने का मतलब यह हुआ कि एंटीजन के लिए सबसे महत्वपूर्ण प्रॉपर्टी है उसका फॉरेननेस का होना, विजातीयता का होना।
अगर हम दूसरी प्रॉपर्टी बात करें उसके आणविक माप की, मॉलिक्यूलर साइज की, तो एंटीजन जो है मॉलिक्यूलर साइज में वेरिएशन शो करते हैं। ये माना जाता है कि अगर एंटीजन जिनका मॉलिक्यूलर वेट एक लाख डाल्टन या उससे अधिक होता है वो ज़्यादा एक्टिव होते हैं। वहीं पर दस हज़ार डाल्टन या उससे कम के एंटीजन जो है उन्हें कम एक्टिव माना जाता है, स्लो माना जाता है। जनरली एंटीजन का जो मॉलिक्यूलर वेट है वो पाँच हज़ार या उससे कम होता है। तीसरी प्रॉपर्टी की बात करें केमिकल कंपोजिशन की, तो एंटीजन जनरली मैक्रोमोलिक्यूल्स होते हैं और ये माना जाता है कि ये प्रोटीन होते हैं, लेकिन प्रोटीन के अलावा ये न्यूक्लिक एसिड, लिपोप्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन या पॉलीसेकेराइड या अन्य कोई केमिकल्स के रूप में हो सकते हैं, लेकिन ये मुख्य रूप से किसके बना होता है? प्रोटीन और पॉलीसेकेराइड का बना हुआ होता है। एक और प्रॉपर्टी की बात करें एपिटोप्स का पाया जाना। एंटीजन की सतह पर कुछ विशिष्ट प्रकार की संरचनाएं पाई जाती है जिनको कि एपिटोप्स कहा जाता है या जिनको हम एंटीजेनिक डिटर्मिनर्स कहते हैं। यही antigenic determiners as a trigger की तरह कार्य करते हैं तथा जब ये शरीर के अंदर प्रवेश कर जाते हैं तो लिम्फोसाइट कोशिकाओं को उत्प्रेरित करके एंटीबॉडी के निर्माण को प्रेरित करने का कार्य करते हैं। चलिए दोस्तों, अब थोड़ा सा एंटीबॉडी के बारे में जान लें। जैसा कि आप लोगों को मैंने बताया कि एंटीजन जब हमारे शरीर के अंदर प्रवेश करती है और इम्यून सेल्स एक विशेष प्रकार के प्रोटीन का निर्माण करती है, इसी प्रोटीन को हम एंटीबॉडी कहते हैं। दूसरी महत्वपूर्ण बात कि एंटीबॉडी जो है वो प्रोटीन से बना हुआ है, पॉलीपेप्टाइड है और यह दो जोड़ी पॉलीपेप्टाइड चेन से मिलकर बना होता है जिसको हम एच चेन और I chain के रूप में जानते हैं।
एल चेन।
एंटीबॉडी का जो मॉलिक्यूलर वेट है, चूंकि प्रोटीन है, मैक्रोमोलिक्यूल्स है, इस कारण से इनका मॉलिक्यूलर वेट कैसा होता है, हाई होता है। एक महत्वपूर्ण बात एंटीबॉडी के रूप में आप लोग जानते हैं कि यह शरीर के अंदर निर्मित होने वाला पदार्थ है और यह एंटीजन से सुरक्षा प्रदान करने का कार्य करता है और यह शरीर के अंदर बीटा सेल्स के द्वारा उत्पन्न होता है और बीटा सेल से उत्पन्न होने के बाद यह ब्लड व लिम्फ में भ्रमण करते रहता है। एंटीबॉडी में एंटीजन बाइंडिंग साइट होते हैं जिससे कि एंटीजन को ये बांध लेते हैं और उनको न्यूट्रलाइज करते हैं। एंटीबॉडी धीमी क्रिया करने वाले किंतु दीर्घकालीन सुरक्षा प्रदान करने वाले प्रोटीन होते हैं। ये हमेशा कोशिका के बाहर क्रिया करते हैं और शरीर का तृतीय रक्षा स्तर बनाते हैं। दोस्तों, अब हमारे पास पर्याप्त जानकारी एंटीजन और एंटीबॉडी के बीच की हो गई है, अतः हम आसानी के साथ इसमें अंतर कर सकते हैं। तो चलिए देखें अंतर क्या है। तो सबसे पहला अंतर है उनके फॉरेननेस का, कि एंटीजन फॉरेन मटेरियल होते हैं जबकि antibody शरीर के अंदर उत्पन्न होने वाले पदार्थ होते हैं। दूसरा अंतर देखें मॉलिक्यूलर साइज का। एंटीजन का मॉलिक्यूलर साइज कैसा होता है? लो होता है, मॉलिक्यूलर वेट उसका लो होता है। वहीं पर एंटीबॉडी का मॉलिक्यूलर वेट कैसा होता है? हाई होता है। तीसरा केमिकल कंपोजिशन की बात करें, एंटीजन जनरली प्रोटीन के होते हैं, लेकिन इन प्रोटीन के अलावा ये पॉलीसेकेराइड से भी मिलकर बना हो सकता है। वहीं पर अगर हम एंटीबॉडी की बात करें तो एंटीबॉडी विशुद्ध रूप से प्रोटीन के बने होते हैं, अर्थात ये इम्यूनोग्लोब्यूलिन प्रोटीन के बने होते हैं। एक और प्रॉपर्टी की बात करें तो एंटीजन सूक्ष्मजीव या मुक्त अणुओं की सतह को ढकने वाले घटक के रूप में पाए जाते हैं। ये सूक्ष्मजीवों जैसे जिनको हम पैथोजन कहते हैं या मुक्त अणुओं की सतह को ढकने वाले घटक के रूप में पाए जाते हैं। वहीं पर अगर हम एंटीबॉडी की बात करें तो ये प्लाज्मा की, प्लाज्मा सेल की सतह द्वारा युक्त होते हैं तथा प्लाज्मा सेल का एक हिस्सा बनाने का कार्य करते हैं। अब अगर एक और कार्य की बात करें, इनके फंक्शन की बात करें तो एंटीजन क्या काम करते हैं भाई? ये शरीर में रोग या एलर्जी को उत्पन्न करने का कार्य करते हैं। वहीं पर एंटीबॉडी क्या काम करते हैं कि एंटीजन से होने वाली हानि को रोकने का कार्य करते हैं, अर्थात ये रक्षात्मक पदार्थ होते हैं जो कि एंटीजन युक्त पदार्थों का विघटन करने का कार्य करते हैं। एक और प्रॉपर्टी पर हम थोड़ी सी चर्चा कर लें। एंटीजन के प्रकार। एंटीजन मुख्य रूप से तीन प्रकार की होती है, एक्सोजीनस, इंडोजीनस और ऑटो एंटीजन के रूप में। वहीं एंटीबॉडी की बात करें तो यह मुख्य रूप से एच एन के आधार पर पांच प्रकार की होती है, आईजीएम, आईजीए, आईजीजी, आईजीई और आईजीडी। तो दोस्तों इस प्रकार से आपने एंटीजन और एंटीबॉडी में अंतर किया, बहुत ही इजी अंतर है। एक बार फिर से मैं शॉर्ट रिवाइज कर दूं कि किस आधार पर हमने अंतर किया। इसकी विजातीयता के गुण पर, फॉरेननेस के गुण पर, इसके मॉलिक्यूलर वेट के आधार पर, केमिकल कंपोजिशन के आधार पर, प्रॉपर्टी, फंक्शन और टाइप्स के आधार पर हमने अंतर किया हुआ है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आएगा, आप एंटीजन और एंटीबॉडी में आसानी के साथ अंतर कर पाएंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।